यो तो छारखन में जलागारों की संख्या काफी है परंतु प्रकृति की कोद में बने लतरातु जलागार की बात ही निराली है क्योंकि मानब निर्मित होने के बावजूद ये पूरी तरह से प्रकृतिक ही लगता है खूटी जिला मुख्याले से लगबग 38 किलो मीटर दूर ये जलागार करवा प्रकृतिक के अंतरगत आता है यहाँ पहुँचने के तीन मार्ग है एक आप बेडों से लापुंग और लापुंग से साई मंदिर होते हुए यहाँ आ सकते हैं दूसरा मार्ग है खूटी से कर्रा, कर्रा से विर्दा, मानपुर, ढूमर गड़ी गाउं होते हुए लतरा तू चलाशय पहुचा जा सकता है दूसरा मार्ग है राची से लोदमा, लोदमा से कर्रा, कर्रा से विर्दा, मानपुर, ढूमर गड़ी गाउं होते हुए लतरा तू चलाशय पहुच सकते हैं वैसे आप जिस ओर से भी आएंगे, नैना भिराम प्राकर्तिक नजारे आपका स्वाफ़क करेंगे और त्रिष्टी को विस्तार देते इनहीं प्राकर्तिक नजारों के बीच आपको बेहत मनुरम बांध मिलेगा लतरातू चलाशय जहां अन्य कई बांधों में काफी विस्तार है और उन्हें समग्रता में एक साथ नहीं देखा जा सकता वहीं लतरातू की ये विशेश्टा है कि आप इसे एक साथ इसकी समपूर्टा में निहार सकते हैं आकर्शन ऐसा है कि आपका क्यामरा बर्बस निकल पड़ता है और आप इसकी छवी उतारने से नहीं चूपते खूटी जिला प्रशासन का उदेश्य है परिटन के विकास से रोजगार के नए अफसर स्रचित हों लतरातु जलाशे को जिले के प्रमुक परिटन स्थलों के रूप में विकसित करने ही थू यवस्थाओं को सुद्रिण कर सक्रिय प्रयास किये जा रही हैं है प्रकृति की गोद में बना ये अभिनव निर्मान नैनों को सुख देता इसका दर्शन प्रमान हुआ हुआ है हुआ है